हेलो दोस्तों, मैं लौट के आ चुका हूँ Martial God के एक न्यू एपिसोड के साथ। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को ऐसी तरह न्यू वीडियो देखने के लिए। हमने अब तक देखा कि Chu Feng उस ड्रिंक की वजह से अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता और सुरुई के ऊपर गिर जाता है। और आखिरी में हमने देखा था कि Chu Feng सुरुई को किस करने के लिए आगे बढ़ता है। और हमें इस एपिसोड के स्टार्टिंग में दिखाया जाता है, सुबह हो जाती है और Chu Feng अपने आँख खोल लेता है और सोचने लगता है, कल रात मेरे साथ क्या हुआ था। तभी Chu Feng सुरुई को अपने पास देख के बहुत हैरान होने लगता है। तभी अचानक Chu Feng को कुछ याद आता है और Chu Feng सोचने लगता है, क्या मैं कल रात सुरुई के साथ वो किया है। तभी सुरुई Chu Feng को देख लेती है और Chu Feng को कहने लगती है, तुम अगर दोबारा कुछ करने की कोशिश करोगे तो मैं तुमको मार डालूंगी। तभी Chu Feng सुरुई को कहने लगता है, मैं तुम्हारी रेस्पॉन्सिबिलिटी लूंगा। तभी सुरुई खड़ी होके उधर से जाने लगती है और Chu Feng को कहने लगती है कि मुझे उस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तुम सिर्फ इस बात को किसी को नहीं बताना और सुमे को कभी डिसअपॉइंट मत करना। तभी Chu Feng खड़ा होने लगता है और सुरुई को कहने लगता है, मैं सुमे को डिसअपॉइंट नहीं करूंगा, मगर मैं तुमको भी डिसअपॉइंट करना नहीं चाहता हूँ, इसके लिए मैं तुम दोनों के साथ ही शादी कर लूँगा। तभी सुरुई Chu Feng का बात सुन के बहुत ही गुस्से में आ जाता है और Chu Feng को कहने लगता है, तुम बहुत ही लालची बास्टर्ड हो। तभी Chu Feng सुरुई को कहने लगता है, तुमको ये बात सीक्रेट रखना है या सबको बताना है। तभी सुरुई चिल्ला के कहती है, तुम क्या सोच रहे हो, ऑफ कोर्स ये बात सीक्रेट रहेगा, अगर ये बात बाहर निकल गई तो सुरुई मुझे और तुम्हें क्या समझेगी। तभी Chu Feng सुरुई को कहने लगता है, ठीक है, मगर अभी या बाद में तो सुमे को पता ही चल जाएगा इसके बारे में। तभी सुरुई Chu Feng को कहने लगती है, तुम्हारा मतलब क्या है। तभी Chu Feng कहता है, कुछ भी नहीं। तभी Chu Feng फिर से कहने लगता है, मैं कह रहा हूँ कि तुम अभी नहीं तो बाद में ही मेरी हो जाओगी। तभी सुरुई Chu Feng का बात सुन के बहुत ही शर्माने लगती है और Chu Feng को कहने लगती है, तुम इधर से जाओ, मैं नहीं चाहती कि सबको पता चले कि तुम मेरे साथ एक रात बिताए हो। तभी Chu Feng उस कमरे से बाहर चला जाता है। तभी सुरुई Chu Feng को कहने लगती है, वे तुम क्या फोनिक सिटी छोड़ के जा रहे हो, और कहती है, तुम ऐसे कैसे जा सकते हो ऐसा कुछ होने के बाद। तभी Chu Feng सुरुई को कहने लगता है, तुम्हारा मतलब क्या है। तभी Chu Feng सुरुई को कहने लगता है, लास्ट नाइट तुम्हारी एक सर्वेंट ने मुझको कहा था कि तुम मुझे ढूंढ रही हो और मेरे लिए एक ड्रिंक बनाई हो, मगर जब मैं तुम्हारे रूम के पास आया तुम अपने बाथरूम में थी और तुमको ऐसे देख के कोई भी अपने ऊपर कंट्रोल खो सकता है। तभी Chu Feng सुरुई को कहने लगता है, तुम क्या जानती हो किसके पास इतना पावर है जो ऐसा कुछ अरेंज कर सकता है? तभी सुरुई Chu Feng को कहने लगती है, तुम ऐसे कैसे कह सकते हो? तभी Chu Feng सुरुई को कहने लगता है, मतलब तुम्हें पता है ये किसने किया है? और कहने लगता है, मैं नहीं जानता वो ऐसा क्यों कर रहा है, मगर मैं उसको ब्लेम नहीं करूँगा, इसके बजाय मैं उसको thanks करना चाहूँगा, क्योंकि वो अगर ऐसा नहीं करता मैं सिर्फ सुमे को ही शादी करता, मगर अब तुम दोनों ही मेरी हो जाओगी। और सुरुई की तरफ देख के एक अजीब सा स्माइल करने लगता है। तभी सुरुई कहने लगती है, ये तो एक विलन की तरह लग रहा है। तभी सुरुई Chu Feng को गुस्से में कहती है, तुम ऐसे कैसे कह सकते हो, तुम इतना श्योर कैसे हो सकते हो कि मैं तुम्हारे साथ शादी करूंगी? तभी Chu Feng वहां से जाने लगता है, मगर सुरुई को कहने लगता है, तुम जो भी कहो, तुम और सु में अब से मेरी हो और तुमको कोई टच नहीं कर पाएगा अब से, और तुम किसी को लव नहीं करना, नहीं तो मैं उसको भी मार डालूंगा। और Chu Feng वहां से चला जाता है। तभी सुरुई मन में सोचने लगती है, मुझे इतना गुस्सा क्यों आ रहा है और मेरे हार्ट में ये क्या फीलिंग आ रहा है। तभी सुरुई का फादर वहाँ पे आ जाता है और सुरुई को सॉरी कहने लगता है। तभी सुरुई अपने फादर को देख के कहने लगती है, फादर आपने ऐसा क्यों किया? तभी सुरुई का फादर कहने लगता है, श्यांगाओ फैमिली बहुत ही स्ट्रांग है, अगर मैं उस मैरिज कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर देता तो वो अपसेट हो जाते और वो लोग हमारे साथ फाइट भी कर सकते थे। अगर हम उस फाइट को जीत भी जाते थे तो हमारे ऊपर बहुत ही डैमेज आ जाता और हम इस सिटी को भी हार सकते थे। और सू में Chu Feng को पसंद करती है। मैं जानता हूँ Chu Feng एक सिर्फ छोटा बच्चा है, इसलिए मैं उन दोनों का रिलेशनशिप आसानी से ख़त्म कर सकता हूँ, मगर Chu Feng हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है और इसलिए सू में का रिलेशनशिप मैं तुम्हारे ऊपर ट्रांसफ़र कर दिया हूँ। मैं सोचता हूँ लास्ट नाइट के बाद Chu Feng सू में को और पीछा नहीं करेगा और मैं नहीं सोचता Chu Feng इरेस्पॉन्सिबल पर्सन है। और जब Chu Feng बहुत ही पावरफुल हो जाएगा तो Chu Feng हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल होगा और वो हमारे फैमिली को किसी भी मुसीबत से बचा सकता है। तभी नेक्स्ट सीन में सूरी अपने फादर को कहने लगती है, आप ठीक कह रहे हैं, Chu Feng बहुत ही रेस्पॉन्सिबल पर्सन है और इसलिए आप सू में को शेंगाओ को नहीं दे सकते हैं और आप ऐसा नहीं करेंगे तो Chu Feng शेंगाओ फैमिली के साथ साथ सू फैमिली को भी डिस्ट्रॉय कर देगा, आखिरी में मैं और सू में ही बच जाएंगे। तभी सुरुई का फादर सुरुई के बात सुन के बहुत हैरान हो जाता है और सुरुई को कहने लगता है, तुम्हारा इससे मतलब क्या है? तभी सुरुई कहने लगती है, Chu Feng सबके लिए जिंदा नहीं रहता, वो सिर्फ खुद के लिए और जिसको वो पसंद करता है और केयर करता है उसके लिए ज़िंदा रहता है और बाकी लोगों से Chu Feng का कोई मतलब नहीं होता, वो मरे या ज़िंदा रहे। तभी सुरुई अपने फादर को फिर से कहने लगती है, फादर इसके लिए आपको खुद को ही ब्लेम देना होगा क्योंकि आप Chu Feng को अच्छी तरह समझ नहीं पाए। तभी सुरुई का फादर सोचने लगता है, ऐसा है तो मैंने बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी है। तभी नेक्स्ट सीन में Chu Feng को एक जगह पे दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत सारे लोग हॉर्स को सेल कर रहे थे। तभी Chu Feng को एक हॉर्स सेलर दिखाया जाता है जो कहने लगता है, ये है हांगजाओ हॉर्स और ये बहुत ही अच्छा हॉर्स है, ये सिर्फ फास्ट ही नहीं है, आप एक दिन में एट थाउजेंड माइल जा सकेंगे इस हॉर्स की मदद से और ये horse king of the horse है। तभी Chu Feng उस हॉर्स को देख के सोचने लगता है, शायद ये एक स्पेशल हॉर्स है और मुझे बायो माउंटेन में जाने के लिए एक हॉर्स की ज़रूरत होगी। तभी Chu Feng उस हॉर्स के पास चला जाता है। तभी वो सेलर Chu Feng को कहने लगता है, आपको क्या ये हॉर्स पसंद आ गया? तभी Chu Feng कहने लगता है, ये हॉर्स का प्राइस कितना है, ये मुझको खरीदना है। तभी वो हॉर्स सेलर Chu Feng को देख के कहने लगता है, आप क्या श्योर है, आप क्या इस हॉर्स का प्राइस अफोर्ड कर पाएंगे? तभी Chu Feng उस सेलर को कहने लगता है, तुम क्या समझ रहे हो, मैं क्या जोक कर रहा हूँ इधर। तभी वो सेलर Chu Feng को कहने लगता है, एवरेज हॉर्स की प्राइस थर्टी सिल्वर कॉइन होती है और अच्छी वाली हॉर्स की प्राइस एक या दो गोल्ड कॉइन होता है और हांगशाओ हॉर्स की प्राइस इनसे भी बहुत ज़्यादा होती है। तभी Chu Feng उस सेलर को कहने लगता है, तुम प्राइस बताओ। तभी वो सेलर कहने लगता है, वन स्पिरिट ऑर्ब। तभी सेलर की बात सुन के बहुत सारे लोग हैरान हो जाते हैं और उनमें से एक कहने लगता है, वन स्पिरिट ऑर्ब तो हंड्रेड गोल्ड कॉइन की बराबर है। तभी उनमें से एक कहने लगता है, एक हॉर्स के ऊपर कोई कैसे इतना रकम लगा सकता है। तभी एक कहने लगता है, ये तो टोटली एक स्कैम है। तभी वहाँ पर एक बंदा आ जाता है और कहने लगता है, इस हॉर्स की प्राइस बहुत ही कम है। और वो बंदा सेलर को कहने लगता है, इस हॉर्स को मैं लूँगा और सेलर को एक स्पिरिट ऑर्ब दे देता है। तभी सेलर उस स्पिरिट ऑर्ब को पाके बहुत ही खुश हो जाता है और कहने लगता है, आज से ये हॉर्स आपका हुआ। तभी Chu Feng उस सेलर को कहने लगता है, तुम ऐसे कैसे बेच सकते हो, मैंने पहले पूछा था। तभी वो लड़की Chu Feng को कहने लगती है, इस हॉर्स की प्राइस वन स्पिरिट ऑर्ब है, तुम क्या इस प्राइस को अफोर्ड कर पाओगे? तभी Chu Feng कहने लगता है, एक ही स्पिरिट ऑर्ब। तभी Chu Feng अपनी पोटली को निकाल लेता है। तभी सारे लोग Chu Feng का बैग देख के कहने लगते हैं, ये क्या लेजेंडरी क्वीन कॉन्ग बैग है। तभी वो लड़की कहने लगती है, ये एक फेक है, रियल वाला ऐसा नहीं दिखता है। तभी Chu Feng अपने बैग से दो स्पिरिट ऑर्ब निकाल के उस सेलर को देने लगता है और कहने लगता है, एक हॉर्स के लिए और एक तुम्हारे लिए टिप।
तभी वो सेलर दो स्पिरिट ऑफ पाके बहुत ही खुश हो जाता है और Chu Feng को कहने लगता है, आपका ये हॉर्स हो गया और मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा खाना रेडी करता हूँ। तभी Chu Feng उस सेलर को कहता है, साथ में एक बहुत ही अच्छा सा रूम भी देखना। तभी वो सेलर बहुत ही जोश में आ जाता है और Chu Feng को कहने लगता है, मैं समझ गया, मैं श्योर करूंगा कि आपका आज का रात बहुत ही अच्छे से बीते। तभी Chu Feng उस लड़की को कहने लगता है, तुम अभी भी सोचती हो क्या ये बैग फेक है? तभी वो सेलर Chu Feng को वहाँ से ले जाता है। तभी उस लड़की के बगल वाला बंदा उस लड़की को कहने लगता है, बॉस क्या आप उस लड़के को ऐसे ही जाने दोगी? तभी वो लड़की कहने लगती है, अब उसको उस हॉर्स को ले जाने दो, बाद में मैं उस हॉर्स को भी ले लूँगी और उसको भी देख लूँगी। तभी वो सेलर आके वो एक स्पिरिट ऑफ उस लड़की को दे देता है। तभी वो लड़की कहने लगती है, मैं इतना अच्छा अपॉर्चुनिटी कैसे जाने दे सकती हूँ। तभी नेक्स्ट सीन में Chu Feng को दिखाया जाता है जो कल्टीवेशन करने लगता है। तभी अचानक Chu Feng कल्टीवेशन से उठ के कहने लगता है, मैंने तो अभी फ़िलहाल थाउजेंड स्पिरिट ऑफ कंज्यूम कर लिया है, मगर मैं अभी फ़िलहाल कोई प्रोग्रेस नहीं देख पा रहा हूँ, अब मुझे क्या करना चाहिए? तभी स्पिरिट गर्ल Chu Feng को कहने लगती है, इतना सोचना बंद करो, जितना मैं जानती हूँ तुम्हारे पास एक हेवनली ब्लेस बॉडी है। तभी Chu Feng स्पिरिट गर्ल को कहने लगता है, हेवनली ब्लेस बॉडी क्या है?
तभी
तभी स्पिरिट गर्ल Chu Feng को कहने लगती है, ये एक स्पेशल क्वालिटी है, जब इस ये क्वालिटी एक आदमी के पास आ जाता है तब सारे नेचुरल फेलामिटी उसको फॉलो करता है और वो फेलामिटी उस आदमी के बॉडी के स्ट्रेंथ, एबिलिटी और वीकनेस को दिखाते हैं। और शायद क्वीन जुआन तायन के पास भी एक हेवनली ब्लेस बॉडी था। तभी Chu Feng उस स्पिरिट गर्ल को कहने लगता है, तुम्हारा मतलब यही है क्या, जो थंडर मेरे ऊपर गिरा था वो क्या मेरा बॉडी का ही पार्ट है? तभी स्पिरिट गर्ल कहने लगती है, मैं श्योरली नहीं बता सकती, मगर वो थंडर तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छा था। तभी Chu Feng कहने लगता है, वो क्या था मुझे मतलब नहीं है, मगर मैं जानता हूँ मैं बहुत ही पावरफुल हो सकता हूँ। और ये सोच के Chu Feng बहुत सारा स्पिरिट ऑफ एक साथ ही खा लेता है। अभी थोड़ी देर बाद Chu Feng कहने लगता है, मुझे बहुत सारा एनर्जी महसूस हो रहा है, शायद मैं यंग वू रिलीम में पहुंचने वाला हूँ। और इधर ही हमारा आज का एपिसोड एंड होता है। video अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और comment कीजिए और न्यू video को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और पहले वाला video नहीं देखा तो लेफ्ट साइड वाला video को क्लिक कीजिए। Thank you.